हेलो गाईज, वेरी गूड इवनिंग, मैं ही न आप सभी का स्वागत करती हूँ, अग्रिकल्चर अड़ा 24-7 के ओफिशिल यूट्यूब चानल पर, तो दियर स्टूडेंट हमेशा संडे को मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन्स लेकर के आती हूँ, आज भी मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन्स लेकर के आई हूँ, जो की है आपका FCI AG3 के लिए, टेकनिकल का क्वेशन पेपर लास्ट येर का, तो गाईज, इससे आपको आईडिया हो जाएगा, कि अब आपका जो FCI का फॉर्म आया है, उसके लिए आप किस तरीके स आपको questions करने हैं, ठीक है, तो गाईज, आज के previous year questions से आपको idea लग जाएगा, कि आपका FCI का paper कैसा रहेगा, थोड़ा बहुत idea आपको हो जाएगा, ओकी, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं आपका आज का session, ओकी, हां जी, चलिए गाईज, स्टार्ट करते हैं, आज का session तो आ next phase का paper ये है, तो guys, इसमें आपके जो questions है, वो आप देख सकते हो, Hindi और English दोनों में questions है, okay, Hindi और English दोनों में questions है, आपके, ठीक है, तो आप देख सकते हो, कि दोनों में ही, आपके पास questions आ रखे हैं, ठीक है, तो इस तरीके से, जो Hindi वाले student है, उनको डरने की जरूरत नहीं ह कि भाई, हमारे according paper नहीं आया, आपके according भी भाई, FCI ने paper set किया है, ठीक है, और आगे इस बार भी करेगा, तो first question है guys, one of these is different from others, कौन सा ऐसा है, जो दूसरों से अलग है, option है, आपके पास peripetus, archiopteryx, protopteryx, and neopilina, तो इन चारों में से जो अलग option था, वो था आपका archiopteryx, ठीक है, दूसरा question था, आपका correctly matched set, सही जोड़े का set इन में से कौन सा था, तो menace, spiny aunt eater, second option था आपके पास, penatula, c-pen, antidone, c-cucumber, and octopus, squid, अगर हम इसको हिंदी में पढ़ते हैं, तो menace, spiny, cheat, bhaqshy, entomology का question है, okay, okay, pinatula, samudri column, antidone, samudri kakdi, and octopus, squid, तो इसमें आपका correct answer था, penatula, c-pen, okay, next आपका question था, guys, selum derived from the blasto seal is known as, तो selum आपका, हिंदी में अगर हम इसको बोले, तो देह गुहा, जिसकी उत्पति, blasto seal से होती है, उसे कहते हैं, तो क्या कहते हैं उसे, तो guys, इसमें आपके पास option थे, hemo seal, scyzo seal, entero seal, and pseudo seal, तो हिंदी में भी आपके पास option है, आप read कर सकते हो, इनको, guys, इसमें आपका correct answer था, pseudo seal, okay, correct answer was, pseudo seal, इसके बाद चौथा question है, था आपका, females of which worm are viviparous, तो किस creamy की मादाएं, सजीव प्रजक मिन्स, viviparous होती हैं, तो option आपके पास थी, ascaris, spin worm, hook worm, and philarial worm, तो इसमें correct answer था, आपका philarial worm, okay, चलो, next question आपका soil science से था, which soil structure is suitable for the crop growth, की crop की growth के लिए कौन सा soil structure आपका suitable है, तो इसके पास, आपके पास option थे, laminar, platy, column, and granular, हिंदी में फसल बृद्धी हे तू, कौन सी मृदा सरचना उप्यूक्त है, तो इसमें आपके पास option थे, इस्तरी, पट्टित, संभाकार, और दानेदर, तो guys इसमें आपका correct answer था, granular, जिसका हिंदी में answer है, जिसका दानेदर, ठीक है, चलो, next question था, आपका cake in which highest amount of nitrogen is present, अगेंस ओल साइंस से एक question था आपका, इसमें आपके पास चार option थे, नीम केक, कैस्टर केक, ग्राउंड नट केक, और लिंसीट, और यहां हिंदी में अगर हम बोले, तो खली जिसमें अधिक्तम नत्रजत है, तो नीम की खली, अंडी की खली, मूंग फली की खली, और अलस इसमें आपका correct answer था, ग्राउंड नट केक, ओकी, next question, पंचेंसी इन अनियन बल्ब इस ड्यू टू, तो भाई, जब भी हम प्यास खाते ही, हमें अजीब सा टेस्ट आता है, तो किसकी वज़े से आता है, अलाइल प्रोपाइल डाइसलफाइट, या फिर आपका, कैपसीन, क एक second, इसमें next question था आपका, हीमो ग्लोबिन is found dissolved in plasma, हीमो ग्लोबिन किसकी रुधिर प्लाजमा में घुली हुई है, तो option थे आपके पास cockroach, rabbit, earthworm and frog, तिल चट्टा, खर्गोस, केंचुवा और मेंडग, तो इसमें आपका correct answer था, earthworm, earthworm में हीमो ग्लोबिन जो है, वो आपका plasma में dissolve होता है, हीमो ग्लोबिन आपका रुधिर प्लाजमा में, earthworm में मतलब की केचुवे में घुला हुआ होता है, ठीक है, चलो, next question हम देखते हैं गाईस, तो next question था, आपका, डाइकॉन, डाइकॉन डाइलिक स्कल इस फाउंड इन, तो आपका द्विकंदी, द्विकंदी स्कल किस में मिलता है, ठीक है, अगर हम इसको हिंदी में बोलते हैं, तो द्विकंदी स्कल आपका किस में मिलता है, अपका अपका अपहचेरों में है, सरिस्रिप में है, पक्षियों में है, या फिर अपहचेर तथा संधारियों में है, तो गाईस, इसका correct answer था, आपका, अ amphibians and mammals तो आपका जो डाइकॉन डाइलिक स्कल है वो आपका amphibians और mammals दोनों में present होता है ठीक है चलो अब next question हम देखते हैं guys next था इसका which organ is called graveyard of RBC तो भई आपका अगर हम हिंदी में बोले तो कौन सा अंग आपका RBC का कब्रस्थान कहा जाता है तो यकरित, प्लीहा, व्रिक और pencreas इंगलिश में अगर हम इसके option पढ़ें तो liver, spleen, kidney and pencreas तो guys इसका correct answer था आपका spleen प्लीहा जिसको हम बोलते हैं हिंदी में ये आपका RBC का कब्रगाह या फिर कब्रस्थान कहा जाता है जितनी भी RBC जब पूरे शरीर से पूरी बॉडी से जब वो destroy हो जाती है तो फिर उसके बाद कहां चली जाती है spleen में चली जाती है, प्लीहा में चली जाती है ठीक है, चलो, next question था guys आपका transitional epithelium is found in, transitional epithelium किसमें मिलता है, urinary bladder, heart, intestine या फिर skin में तो guys इसमें आपका correct answer था, urinary bladder, हिंदी में अगर हम इसको देखें, तो madhyam upkala dash में पाई जाती है मुत्राशे, हिर्दे, आत और त्वचा, तो इसमें से जो आपका urinary bladder है, option first उसमें आपकी madhyam upkala पाई जाती है ठीक है, चलो, next question हम देखते है, which crop is heavily affected by powdery medium pathology में ये मैंने आपको करवाया भी है guys, तो onion, okra, peas and cabbage तो हिंदी में हम इसको पढ़ते है, powdery medium, चूड़नी फफूद से कौनसी फसल सरवादिक शीन होती है, तो कौनसी होती है, प्याज, भिंडी, मतर या फिर पत्ता गोबी तो guys, इसका correct cancer था आपका peas, मतलब मतर, ok, मतर में आपका peas में सबसे जादा आपका powdery medium से infection होता है, ठीक है, चलो, अब next question था guys, आपका which vegetable is grown by transplanting seedling seedling को transplant करके, मतलब, powder open करके कौनसी सबजी गाई जाती है, ठीक है, तो musk melon, cabbage, carrot and radish तो इसमें सीधी सी बात हमें directly answer, दो option तो आपके वैसी गलत हो गए, musk melon, carrot and radish इनमें तो हम transplanting करते हैं, पौधार ओपर नहीं करते हैं, किसमें करते हैं, cabbage में करते हैं, ठीक है, तो कौनसी शाक, भाजी, पौध, रोपित करके उगाई जाती है, मतलब पौधा लगाया जाता है उसका, तो खरबूजा, पत्ता गोभी, गाजर या फिर मूली, तो answer क्या हो जाएगा, पत्ता गोभी, ठीक है, which one is cucurbit, तो इनमें से आपको बताना है कि cucurbit कौन सा है, तो guys, peas, okra, bottle guard and carrot, यह आपके चार option थे, जिसमें correct answer था, bottle guard, देखो, P आपका cucurbit family में नहीं आता, okra, जिसको आप भिंडी बोलते हो, वो भी cucurbit family में नहीं आती, carrot भी आपका cucurbit family में नहीं आता है, ठीक है, इसमें आपका correct answer था, locky जो की है, bottle guard, ok, चलो, next question हम देखते हैं guys, which one is coal crop, तो इनमें से आपका coal crop कौन सी है, नोल musk melon, sweet potato and radish, तो guys इसमें आपका correct answer था, नोल खोल, हिंदी भी अगर हम इसको पढ़ें, इनमें से कौन सी coal crop है, तो कौन सी coal crop थी, गाठ गोबी, ठीक है, गाठ गोबी, खरबूचा, सकरगंद और मुली, यह आपके पास option थे, जिसमें आपका correct answer था, गाठ गोबी, ठीक है, च of mammals में, इस्तनियों के नेतर में, I of mammals में, नोल खोलुचया of mammals, इस्तनियों की करनावर्थ में, तो correct answer था, आपका, कोल्चया of mammals, ठीक है, इस्तनियों की करनावर्थ में, next question था, which one of the following is not the pancreatic enzyme, इनमें से, आपका, pancreatic enzyme, इनमे से, आपका, अगनाश ब्रकीर, नहीं हैं, तो क और अपना चिय पंछा कमारी प्रप्ष्ण यह फोट हाइस्टाइकी कैम गहाइस आपका जॲिडिता और इसका अब पंछो फ्री प्रपर trata सभी देख़ा होगा चलो नेक्स्ट वेशन था आपका 26 लेकिन चलो, next question था आपका bile salt, bile salt contribute, चलो, bile salt contribute to, bile salt किस में contribute करता है, तो emulsification of fat, digestion of fat, absorption of fat and all of these, हिंदी में अगर हम पड़े, तो पित लवनों का योगदान है, किस में है, वसा को घोलने में, वसा के पाचन में, वसा के सोशन में, या फिर उप्युक्त सभी में, तो guys इसमें आपका correct answer था, all of these means उप्युक्त सभी, तो bile salt आपका emulsification of fat में भी contribute करता है, इसके अलावा digestion of fat में भी contribute करता है, absorption of fat में भी contribute करता है, ठीक है, चलो, next question था आपका, यूरिया is produced in animal by the breakdown of, भाई यूरिया का जो production है, animals में, वो किस के टूटने से होता है, ठीक है, जीवों में यूरिया का निर्माण होता है, किस से होता है, protein, nucleic acid, uric acid and purine, हिंदी में अगर हम बोले तो option थे आपके बस, protein के विखंडन से, nucleic acid के विखंडन से, uric acid के विखंडन से, या फिर purino के विखंडन से, तो guys, इसमें आपका correct answer था protein, ठीक है, protein के breakdown से आपका यूरिया का क्या होता है, production होता है, जब protein तूटता है, तो फिर उससे यूरिया का production होता है, next question था guys, आपका family of sweet potato is, sweet potato की family इन में से कौन सी थी, तो sweet potato की family इन में से, convolvacy है, या फिर आपका cucurbitacy है, या फिर आपका ambelifary है, या फिर crucifary है, okay, तो guys, इसमें आपका correct answer था, convolvacy, okay, convolvacy जो था वो आपका correct answer था, शुकर गंद का कुल है, तो क्या था, convolvacy, cucurbitacy, ambelifary, या फिर crucifary, तो इसमें correct answer है, आपका बेटा, convolvacy, ठीक है, चलो, next question था, आपका botanically banana fruit is, केला क्या है, botanically अगर हम बोले, तो केला क्या है, कौन सा fruit है, nut, palm, berry या फिर droop, तो इसमें से बनाना आपका berry है, ठीक है, nut, palm, berry या फिर droop, तो कौन सा fruit है, droop होता है, जैसे आपका आम तो बनाना, केला क्या होता है, आपका berry fruit होता है, ठीक है, चलो, next था, आपका reference sativus L is botanical name of, reference sativus L, किसका वानिस्पतिक नाम है, किसका है, turnip, radish, carrot and none of these, तो यह है आपका radish का, यानि कि मूली का, reference sativus जो है, यह आपका मूली का botanical name है, ओके, चलो, अभी दिख रहा है, ओके, चलो, अब next question भी हम आ जाते हैं, important distinguish characteristic of class insecta is, तो class insecta के important, important distinguishing characters किया है, मतलब, कीट वर्ग की पहचान के लिए, महत्व पूर्ण आपके characters किया है, ठीक है, तो joint appendages, compound eyes, six legs, और all of these, तो इसमें आपका correct answer था, six eggs, तो जो class insecta है, कीट वर्ग है, उसकी पहचानम कैसे करते हैं, उनमें, six legs होते हैं, six pair होते हैं, ठीक है, उससे हम पहचान करते हैं, की class insecta में आता है, next question था, आपका autonomic nervous system is a kind of, autonomic tantrica tantric, एक प्रकार का क्या है, motor tantric ca tantric है, sensory tantric ca tantric है, somatic है, या फिर central tantric ca tantric है, means, आपका motor nervous system होगा, sensory nervous system होगा, या फिर आपका somatic nervous system होगा, तो guys आपका correct answer था motor nervous system, so autonomic nervous system is a kind of motor nervous system, next question था आपका post ganglionic parasympathetic neurons release, तो क्या release करते हैं, acetylcholine, non epinephrine and gastrin and acetylcholine and non epinephrine and both, तो guys correct, इसका correct answer था, acetylcholine, तो जो आपका post ganglionic parasympathetic neurons हैं, यह आपके release करते हैं, acetylcholine को, तो इसमें आपका correct answer था, acetylcholine, ठीक है, चलो, next question भी हम आते हैं, तो gemules are formed form, gemules किसके लिए बनते हैं, किसमें बनते हैं, तो guys इसमें आपका correct, इसमें आपके पास options थे, asexual reproduction, sexual reproduction, par तो gemules आपके बनते हैं, asexual reproduction में, ठीक है, ना वो sexual में बनेंगे, ना वो आपके parthenogenesis में बनेंगे, ना ही आपके digestion में बनेंगे, total यह आपके बनते हैं, asexual reproduction में, राइट, चलो, next question था, आपका one of the distinguishing feature of mammals is, mammals का आपका distinguishable feature कौन सा है, hairs, pinna, four-chambered heart and diaphragm, तो diaphragm से हम क्या करत हैं, mammals के features को distinguish करते हैं, राइट, चलो, next question था, आपका plasma membrane, plasma membrane, क्या, provide mechanical support to the protoplasma, protoplasma को mechanical support provide करता है, या फिर, check the entry or exit of undesirable substance, undesirable substance की entry or exit को check करता है, right, delimits the protoplasm from the exterior, exterior, exterior से protoplasm की, protoplasm की delimits को check करता है, right, delimits the protoplasm from the exterior, बाहर से उसको बचा करके रखता है, या फिर all of these, तो plasma membrane generally आपके ये सारे काम करती है, आपके mechanical support भी provide करती है, protoplasm को उसको exterior environment से भी बचाती है, और दूसरा उसको undesirable, जो substance है, उनकी entry or exit को भी क्या करती है, उनकी entry or exit को भी check करती है, ठीक है, तो as a protective layer आप बोल सकते हो, next question था आपका nucleic acid R, तो nucleic acid क्या है, macromolecular compound, micromolecular compound, macro and micromolecular compound, या फिर non-molecular compound, तो guys इसमें आपका correct answer था, macromolecular compound, क्या correct answer था, macromolecular compound, ठीक है, चलो, next question था आपका, silk is a secretion of, silk किसका secretion है, okay, तो salivary gland का, thoracic gland का, या फिर आपका abdominal gland का, या फिर none of these आपका correct answer हो चाहँगा, तो guys इसमें आपका correct answer था, salivary gland, तो जो आपका silk है, right, जो आपका silk is a secretion of, silk जो है, ये आपका secretion होता है, salivary gland का, okay, guys देखो, properly visible है या नहीं है, एक बर देखो, next question था, आपका bile secretion part is, bile secretion part कौन सा है, pancreas है, liver है, spleen है, या फिर gallbladder है, तो इसमें आपका correct answer था, liver, liver is bile secreting part, okay, next question था, आपका ribosomes are made up of, RNA and DNA, DNA and protein, RNA and protein, DNA alone, तो RNA और protein से मिल करके बनता है आपका ribosome, देखो, बाटनी से कितने सारे questions आ रखे हैं, guys, आप देख सकते हो, ठीक है, काफी सारे questions आपके, बाटनी में आ रखे हैं, राइट, एक सगिंद, हिंदी वालो को नहीं दिख रहा है, हिंदी वाले student भी questions पढ़ लो, ठीक है, चलो, next question था, आपका which of the following is smallest RNA, तो इन में से आपका smallest RNA, कौन सा है, messenger RNA, ribosomal RNA, transfer RNA, या फिर chromosomal RNA, तो हिंदी वाले students भी पढ़ ले, इन में से कौन सा सबसे चोटा RNA है, संदेश वाहक, ribosomal, इस्थानांतरण, या फिर chromosomal RNA, तो इस में से आपका correct answer हो जाएगा guys, transfer RNA, that is tRNA, ठीक है, सबसे जादा smallest RNA जो है, इसमें tRNA, ठीक है, चलो, next question पर हम आते हैं, which of the following is capable of self-replication, इन में से कौन सा है, आपका जो self-replication करता है, तो an enzyme, a carbohydrate molecule, water molecule, या फिर nucleic acid, तो इसमें आपका correct answer क्या हो जाएगा, nucleic acid, ठीक है, हिंदी वाली students भी देख लें guys, इन में से कौन सा स्वधी गुणन के लिए सक्षम है, enzyme है, carbohydrate अणू है, gel अणू है, या फिर nucleic aml है, ठीक है, या आपके पस options से correct answer था आपका nucleic acid, nucleic aml, ठीक है, next question था आपका carryokinesis means division of, carryok kinensis में किसका division होता है, ये काफी बार मैं आपको बता भी चुकी हूँ, cytoplasma in two, nucleus in two, protoplasma in two and none of these, तो nucleus का division होता है, carryon means क्या होता है, nucleus, तो इसका answer हो जागा, nucleus in two, हिंदी वाले students भी देख ले, carryokinesis का अभिप्राय होता है, कोशिका द्रव्य का दो में विभाजन, कोशिका correct answer हो जाएगा, ठीक है, चलो, अब next question है, functional unit of mammalian kidney R, तो functional unit कौन सा है, mammalian kidney का, ureter होगा, या फिर renal duct होगा, seminal duct होगा, या फिर all of these answer होगा, तो renal duct इसमें आपका correct answer था, next हिंदी में भी देख लेते हैं, इस तनियों के व्रिकों की, क्रियात्म की काईया है, ureter, व्रिक नलि या फिर उप्यूक्त सभी, तो इसमें आपका correct answer हो जाएगा, व्रिक नलिका, ठीक है, चलो, next question था, आपका, viruses are living because, viruses living होते हैं, क्यों, it grows, is multiply into the living cell, it contains metabolic enzyme, it respires like living ones, तो इसमें आपका correct answer था, it contains metabolic enzyme, क्योंकि इसमें क्या होता है, आपका metabolic enzymes होते हैं, ठीक है, चलो, यह आपका correct answer हिंदी में भी हम देख लेते हैं, देखो guys, इन में से काफी जारे questions है, जो मैं आप लोगों को करवा भी चुके हूं, virus जीवधारी है, क्योंकि, इन में से व्रिदी होती है, जीवकोशों में इनका गुणन होता है, इन में उपापचे enzyme होते हैं, और यह आपके जीवों की स्वस्चन करते हैं, तो इन में उपापचे enzymes होते हैं, इसलिए यह क्या है, जीवधारी है, ठीक है, चलो, a true fruit is developed, true fruit, सत्य फल, किस में बनता है, from thalamus, from nucellus, from ovary and from ovule, तो ovary से जो fruit आपका बनता है, उसको क्या बुला जाता है, true fruit बुला जाता है, हिंदी में भी देख लेत है, ठीक है, चलो, next question देखते हैं, guys, एक second, अब ठीक है, एक second, meotic division takes place in meotic division, किस में होता है, अभी फिर से नहीं देख रहा है, अब देख रहा है, अब देख रहा है, अब रॉपरली विसिबल है, ठीक है, मिउटिक डिविजन takes place in meotic division, किस में होता है, तो meotic division होता है आपका एंथर में, right, तो अर्ध शूत्री विभाजन होता है, पत्ती में, परागकोश में, तने में, या फिर जड़ में, तो किस में होगा, आपके एंथर में, means परागकोश में होता है, ठीक है, चलो, अब next, न ठीक है हिंदी में भी देख लेते हैं हम विभिनिता का सबसे बड़ा श्रोत आता है उत्परिवर्तन द्वारा गुड़ सूत्री अनियमित्ताओं द्वारा अर्ध सूत्री विभादन द्वारा या फिर पॉलिपलॉइडी द्वारा तो इसमें आपका तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था ऑल्टनेट ट्रेट ऑफ जीन पेर इस एलील क्या होता है ऑल्टनेटिव फॉर्म आप जीन पढ़ते हैं राइट चलो हिंदी में भी देख लेते हैं एलील होता है जीन जोड़े का एक अंतरित रेट या फिर एक ट्रेट के जीनों की कुल संक्या या एग गुण सूत्र पर उपस्तित जीनों की कुल संक्या तो इसका करेक्ट आंसर था आपका ऑप्शन ए जो है जीन जोड़े का एक अंतरित ट्रेड ठीक है चलो नेक्स्ट क्वेशन हम देखते हैं विज इस नॉट आ रूट इनमें से कौन सी जो जड नहीं है प पढ़ते हैं चलो नेक्स्ट क्वेशन था अपका इस्टिल्ट रूट आर फाउंड इन तो भाई अवस्तब मूल किस में मिलता है राइस में शुगर केन में ग्राउन नट में या फिर ग्रैम में चावल में मूंगफली में गन्ने में या फिर चने में तो इसका करेक्ट आ स चलो नेक्स्ट कुषेशन हमदें फोटो सें टेक्स प्लीश अग्रीन प्रें प्लांट सेंसे सिलेशन होता है Mitochondria में, Harim Kavarum में और Ribozome में या फिर Kendraq में तो Harim Kavarum में होता है ठीक है? चलो Next question देखते हैं Air Cavities present in Lipophytes, Zeroophytes, Hydroophytes and Mesophytes तो Air Cavity किसमें present होती है? Hydroophytes में होती है ठीक है? चलो Hindi में भी देख लेता है Why you cost उपस्तित होते हैं लमडोदवुद, शुषकोदविद, जलोदविद या फिर आपका मद्योदविद तो इसका correct answer हो जाएगा आपका शुषकोद, sorry जलोदविद, ठीक है? चलो Next question देखते हैं Short day plant is इन में से कौन से आपके short day plant है? ठीक है? देखो Tomato, Pepper, Soya Bean and Sunflower तो आपका correct answer था इसमें Soya Bean Soya Bean जो है ये आपका कैसा plant है? Short day plant है, ठीक है? Soya Bean is short day plant तो अगर हम हिंदी में इसको पढ़ेगा इस तो ये हिंदी में हो जाएगा आपका अलप प्रकाशित पौधा Tomato, मिर्च, Soya Bean या सूर्य मुखी तो अलप प्रकाशित पौधा होता है आपका Soya Bean जिसको कम प्रकाश की आवशक्ता होती है चलो दूसरा question देखते है When the anther are fused together forming a tube and filament are free This condition is termed as Monoadolphus, Sinogenius, Sinandrus and Gynandrus तो इसमें correct answer था आपका Gynandrus ठीक है? देखो, सीधी सी बात जब पराकोश परस पर संयोजित होकर एक नलिका बनाते है और लाइट जादा पटली लाइट जादा पटली है स्टून्स को प्रॉपरली दिखाए नेरा पीडिया चीक है प्रॉपरली विसिबल नहीं है हाँ ठीक है ठीक है गाई एक मिनिट एक मिनिट रुक जाओ अभी कर रहे हैं दो मिनिट रुक जाओ ठीक है? तब तक आप questions देख लो तो जब पराकोश पर संयोजित होकर एक नलिका बनाते हैं और पुतंतु स्वतंत्र होते हैं तो इस सिति को क्या कहते हैं एक संदी या फिर आपका सिंजेनेसियस सिननेंडरस या फिर गाईनेंडरस तो गाईनेंडरस ओप्शन चोथा आपका सही आंसर होगा ठीक है? चलो दूसरा इन होमोजाइगस प्लांट सेल्फ पॉलिनेशन होमोजाइगस प्लांट में सेल्फ पॉलिनेशन कैसा होता है? यील्ड प्रोजनी विच आर नॉट वैरियेबल बी ओप्शन था यील्ड प्रोजनी विच आर हाईली वैरियेबल तीसरा ओप्शन था इस नेवर पॉसिबल चौता ओप्शन था is generally overcome by the various adaptation ठीक है तो इसका correct आंसर था yield progeny which are not variable ठीक है in a homo jagus plant cell pollination yield progeny which are not variable ये आपका correct आंसर हो जाएगा ठीक है चलो हिंदी में अगर हम देखते हैं तो एक सम युगमजी पौधे से स्वपरागण के कारण क्या थे क्या होंगे ऐसे संतान की उत्पते जिसमें विभिनित आएं नहीं होती है ये आपका correct आंसर हो जाएगा ठीक है चलो next question था आपका apple mixes in plant means development of plant apple mixes जो होती है plant में उसका मतलब क्या होता है तो मी की plant का development कहां से हुआ है तो ये हो जाएगा from the stem cutting stem cutting से हुआ है या फिर root cutting से हुआ है without fusion of gamut gamuts के fusion के भीना हुआ है या फिर from the fusion of gamuts तो apple mixes generally guys आपकी होती एक सब्सक्राइब ये आपकी होती है without fusion of gamuts without fusion of gamuts क्योंकि इसको हम किसमें बढ़ते हैं एस actual reproduction में बढ़ते हैं तो without fusion of gamut से आपका क्या होता है apple mixes होती है ठीक है हिंदी में भी इसको पढ़ लेते हैं हिंदी में है ये पौधे के पौधे में अप मिश्रन का अभिप्राय होता है पौधे की उत्पती कहां से हुई है तने की कल्मों से जड़ की कल्मों से युगमनों के बिना संयोजन से और युगमनों के संयोजन से तो correct answer होगा आपका युगमनों के बिना संयोजन से इसमें युगमनों का संयोजन नहीं होता है ठीक है चलो next question देखते है false fruit developed from अभी तो आपने true fruit पढ़ा था कि ovary से बनता है अब आया है false fruit developed from false fruit कहां से बनता है तो false fruit बनता है आपका ovary से parthenogenesis से thalamus से या फिर none of these तो apple false fruit है सेब क्या है सेब आपका ये कूटफल है मतलब false fruit है कहां से बनता है thalamus से बनता है ठीक है तो correct answer हो जाएगा आपका thalamus हाँ बिलकुल without fertilization हो जाएगा ठीक है चलो हिंदी में भी देख लेते हैं guys हिंदी में आपका हो जाएगा एक कूटफल परिवर्दित होता है अंडाशे से अनिशीक जनित बीट से पुषपासन से या फिर उप्रोक्त में से कोई नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा आपका पुषपासन से ठीक है ओवरी से नहीं बनेगा चलो next question देखते है guys the inflorescence of barley is तो barley का inflorescence कैसा होता है साइमोस, racimos, compound and special तो correct answer हो जाएगा आपका racimos कैसा inflorescence मिलत है ठीक है हिंदी में भी देख लेते हैं guys हम इसको तो जो में पुषपक्रम होता है जो का पौदा होता है ना शशीमाक्षी अशीमाक्षी शैयूक्ति या फिर विशिष्ट तो अशीमाक्षी होता है ठीक है चलो next question देखते है family of mustard is mustard सरसों की कौन सी family है कौन सा कुल है मालव कुकुर बिटेसी और लेग्यूमिनेसी तो इसका correct answer था आपका कुकुर बिटेसी sorry crucifery क्या था इसका correct answer crucifery तो mustard की family है आपकी crucifery देख लेते हैं सरसों का कुल है मालवेसी crucifery कुकुर बिटेसी लेग्यूमिनेसी तो कौन सा था आपका crucifery ठीक है चलो next question पर चलते है the coriander flower is धनिये का फूल होता है capitalum spadix catkin and umble तो कैसा होता है चाते जैसा होता है na umble shape umbrella कैसा होता है umbrella जैसा होता है चाते जैसा तो इसलिए क्या हो जाएगा umble shape हो ठीक है चलो हिंदी म umble spadix या catkin तो again umble ठीक है चलो oriza sativa is botanical name of oriza sativa किसका botanical name है किसका वानिश्पतिक नाम है तो इसका correct answer हो जाएगा आपका rice potato tomato rice and maze आपके पास option थे oriza sativa simple question यह तो सभी को पता है कि rice का botanical name होता है ठीक है oriza sativa वानिश्पतिक नाम है आलू का tomato का धान का या फिर मक्का का त चलो next question देख लेते हैं dry indecent one seeded fruit derived from the inferior bicapillary ovary is known as sylip sypsela nuts creamocarp and legume तो इसमें आपका correct answer था sypsela ठीक है चलो हिंदी में भी देख लेते हैं इसको शुष्क असफोटी एक बीजी फल जो अधोवर्ती द्वे अंडपी अंडाशे से विक्सित होता है कहलाता है तो इसको क्या बोलते हैं सिपसेला nut creamocarp या फिर शिंब तो correct answer क्या था आपका correct answer था आपका सिपसेला ठीक है चलो next question देखते हैं guys edible part of leachy fruit बहुत जादा important और ब and fleshy aril तो aril वाला part हम क्या करते हैं खाते हैं जो juicy होता है ठीक है चलो next question है guys अपका लीची फल में खाया जाने वाला भाग तो आपका fleshy aril होता है ठीक है चलो अब next question देख लेते हैं basal cell of eulothrix is devoid of तो भाई eulothrix के basal cell में क्या नहीं होता है nucleus नहीं होता chlorophyll नहीं होता है chloroplast नहीं होता है या फिर paranoid नहीं होता है तो इसका correct answer हो जाएगा आपका chloroplast eulothrix के basal cell में आपका chloroplast नहीं मिलता है हिंदी में भी देख लेते हैं गईस हिंदी में हो जाएगा कि आपका यूलोथ्रिक्स आधारी या कोशिका में नहीं पाया जाता है केंद्रक पंड हरिम हरितलवक या फिर पारिनॉइट तो हरितलवक नहीं होता है ठीक है चलो next question देखते है बेक्टीरियो फास कंसेस्ट ऑफ जिवानु भोजी बना होता है कार्बन नाइटोजन से डियने से नुकलियो प्रोटीन से या केवल प्रोटीन से तो नुकलियो प्रोटीन से मिलकर के बनता है ठीक है चलो next question देखते है नंबर आफ स्टैमन इन ग्रीन ग्राम इस तो भई ग्रीन ग्राम में नंबर आफ स्ट तो कितनी होती है दस होती है ठीक है पिचर प्लांट इसको इसको कंज्यूम कर लेता है ठीक है चलो very good कादक कलश पादप है कलश पादप क्या होता है घड़े जैसा होता है इसलिए इसको कलश पादप बोलता है परचीवी सहजीवी शौपोसी और कीटहारी तो कीटहारी होता है ठीक है चलो next question देख लेते हैं guys the division of nucleus is known as तो nucleus के division को क्या बोलते हैं cytokinesis, karyokinesis, anaphase या फिर metaphase हिंदी में kendra की विभाजन को कहा जाता है cytokinesis, karyokinesis, पश्चावस्ता, madhya वस्ता तो karyokinesis बोलते हैं ठीक है अभी उपर ये question दूसरे उसमें पूछा गया था ठीक है दूसरी language में थोड़ा सा बदल के चलो next question during mitosis the cent centromere divide at mitosis में centromere कहां पर divide होता है profase, metaphase, anaphase या फिर telophase तो ये आपका anaphase में divide होता है ठीक है हिंदी में भी देख लेते हैं शूत्री विभाजन में गुण सूत्र बिंदु अलग होता है पूर्वा वश्ता में, madhya वस्ता में, पश्चा वस्ता में या फिर आपका अंत् प्रारंबिक सजीव समवहनी या पादप होते हैं कौन से हैं स्फेगनम, आपके साइकेडस, ब्राउन एली या फिर फर्न्स हिंदी में भी आपके यही option है स्फेगनम, साइकेडस, भूरे सैवाल या फिर फर्न्स तो फर्न्स आपके सबसे पुराने वैस्कुलर प्लांट् चलो, next question का answer दीजेए guys, movement of plant are not affected by water, temperature, light and chemicals, तो plant का movement किसे effect नहीं होता, water से नहीं होता, ठीक है, पौधों की गतिशीलता नहीं प्रभावित होती है, जल से, ताप से, प्रकास से, या फिर आपके रशायन से, तो यह आपके जल से प्रभावित नहीं होती है, ठीक है, चलो, next question का answer दीजेए guys, dispersal of seed by wind is known as, जब हवा से आपके बीचों का विकिरण होता है, तो उसे क्या कहा जाता है, एनिमो कोरी, जू कोरी, ओटो कोरी, या हाइडो कोरी, तो क्या बुला जाता है, एनिमो कोरी, जब विंड से आपका क्या होता है, विकिरण होता है, ठीक है, चलो, next question आपका secondary growth does not occurs in, secondary growth किसमें नहीं होती, दुटियक वृद्धी नहीं होती है, डायकॉट प्लांट में, मोनो कोट प्लांट में, जिम्नो स्पम में, अल अफ दीज में, दुवीच पत्री पौधों में, जिम्नो स्पम में, या फिर सभी में, तो यह आपकी, मोनो कोट इस food poisoning organism, food poisoning organism इनमें से कौन सा है, lactobacillus, clostridium botulinum, streptomyces and none of these, निम्न में से कौन सा food poisoning जीवानू है, मतलब जो क्या गरता है, खाना खाने के बाद, poisoning, food poisoning cause करता है, lactobacillus, clostridium botulinum, streptomyces और इनमें से कोई नहीं, तो इस सभी को पता है, कौन सा है, clostridium botulinum है, ठीक है, very good, चल हान जी, हान जी ये टेक्निकल का पेपर है बिटा, टेक्निकल का पेपर है, ओकी, चलो, next question का answer, next question है आपका, in rice grain, the endosperm is, rice grain में endosperm कौन सा पार्ट होता है, fatty portion, starchy portion, protein portion, या फिर नन अफ दीस, तो चावल के दाने में endosperm होता है, वसीय भाग, starchy भाग, protein भाग या इनमे rice का endosperm, ठीक है, चलो, next, अगले question देख लेते हैं, crop in which upper root portion is used in a seed production, तो crop जिसमें आपका upper root portion जो है, seed production के लिए use होता है, onion में, turnip में, ginger में, या फिर turmeric में, तो आपका turnip में, crop का जो upper root portion है, वो seed production के लिए use होता है, हिंदी में भी देख लेते हैं, फसल जिसमें, जड़ का, उपरी भाग, बीज उत्पादन हे तू, प्रयोग में लाया जाता है, किस में, प्याज में, सल्चम में, अद्रक में, या फिर हल्दी में, तो सल्चम में लाया जाता है, ठीक है, चलो, दूसरा question था, crop infected by करनाल बंट, कितनी बार करवाया हुआ यह है, मेज, ग्राम, wheat and paddy, तो इसमें आपका correct answer था, wheat, ओकी, चलो, हिंदी में भी देख लेते हैं, फसल जो करनाल बंट से ग्रसित होती है, मक्का, चना, गेहूं और धान, तो गेहूं, ठीक है, अगला question था, when xylem and phloem from separate, from separate bundle, they are called, तो xylem and phloem, जब अलग-अलग bundle बनाते हैं, तो उसको क्या बोलते है, radial vascular, collateral vascular, concentric vascular, या फिर bicolateral vascular, ये भी करवाया हुआ है, क्या होगा, radial vascular bundle, तो guys, आप देख सकते हो, बोटनी में, कितने सारे question में, आप लोग को अलरड़ी करवा चुकी हूं, ठीक है, चलो, जब xylem और phloem, अगर pool बनाते हैं, तो उसे कहा जाता है, radial samvahan pool, collateral samvahan pool, concentric samvahan pool या फिर bicolateral samvahan pool, तो ये होता है, आपका radial samvahan pool, ठीक है, चलो, अगला question, अगला question देख लेते हैं, cambium is more active during, cambium सबसे ज़्यादा active कब होता है, winter, autumn, spring और uniform throughout the year, तो कब होता है, spring season में वो ज़्यादा active होता है, करवाया हुआ ये question, यूट्यूब पे भी करवाया था, ये classes में, देखना एक बार, ठीक है, एधा सबसे अधिक क्रियाशील होता है, सर्दी में, शरद में, वसंत में, या फिर वश परियंत एक समान, तो कब होता है, वसंत में ज़्यादा active होता है, ठीक है, अगार इस obtained from, कितनी बार करवाया होा है, ये red elga, green elga, brown elga, blue green elga, तो red elga से अगार obtained करा जाता है, अगर प्राप्त करा जाता है, लाल सेवाल से, हरिच सेवाल से, भूरे सेवाल से, नील हरिच सेवाल से, तो किस से बिलता है, लाल सेवाल से, ठीक है, next question है, आपका, reserve food material of green elga, green elga का reserve food material कौन सा है, protein glycosin starch and oils, तो क्या होगा, starch, green elga starch के form में क्या करत है, हिंदी में भी देख लेते हैं, तो हरिच सेवाल का निश्चित भोज्य है, protein, glycosin, starch या फिर oil, starch हो जाएगा, ठीक है, starch में ये क्या गएते हैं, अपने शरीर में खाने को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है, चलो, next, amphibians and reptiles are studied under the branch, एक्थियोलोजी, हर्पीटोलोजी, entomology and sorology, तो हर्पीटोलोजी आपका correct answer हो जाएगा, amphibians और reptiles की study हम किसमें करते हैं, हर्पीटोलोजी में करते हैं, हिंदी में भी देख लेते हैं, उबैचेरो तथा सरी स्रिपोन, जो आपके snakes होते हैं, ठीक है, का अधियन करा जाता ह है, आपका एक्थियोलोजी में, या फिर आपका हर्पेटोलोजी में, entomology में, या फिर sorology में, तो हर्पेटोलोजी में करा जाता है, ठीक है, चलो, अगला question था आपका, plant which is adapted to an environment deficient in moisture is called as, तो जो प्लांट आपका क्या होता है, adapted होता है, moisture deficient condition के लिए, तो उसको क्या बोलत है, क्योंकि वो आपका, without moisture, वहाँ पर survive कर लेता है, हिंदी में भी देख लेते हैं, एक पौधा जो आद्रवाता वरण की कमीज के लिए, अनुकूलित होता है, क्या होता है, हेलोफाइट, हाइडोफाइट, जीरोफाइट, तो जीरोफाइट, जो पौधी आपके बीना प किस क्रियाशील प्रक्रिया द्वारा अभिगरहित करता है, फोटोलिसिस, फोटोसंथासिस, फोटोट्रॉपिजम या फोटोपीरियोडिसम, वो सूरे की उर्चा को प्रियोग में लाता है, और अपना हरा रंजक, हरी रंजक को यूज़ करता है, किसके लिए, तो ग्रीन बहुत ऐसे क्वेशन, लाइकोपिन या फिर आपका अट्रिपन तो बहुत ईज़ी क्वेशन, लाइकोपिन या या फिर आपका एट्रपें, यह लिए खरवा चुकी हूँ, ठीक है? पके हुए टमाटर एवं लाल मिर्च का लाल रंग किस के कारण होता है केरोटीन, जेंथ्रोफिल, लाइकोपिन या फिर एट्रोपिन तो लाइकोपिन की वज़े से होता है ठीक है तो गाइस ये ये था अपका प्रिवेस येर का question paper ठीक है इसमें से अभी और भी question है इसमें अभी और भी question है देखिए A cell wall of bacteria is made up of तो किसे मिलकर के बनी होती है आपकी cell wall Cellulose, Pactin, Peptidoglycan या फिर काइटीन तो ये कही बार बताया आप लोग को Peptidoglycan किसे मिलकर के बनी होती है Peptidoglycan Bacteria की कोशिका बित्ती किसे मिलकर के बनी होती है तो Peptidoglycan से ठीक है चलो अगला question देखते है Which of the following is not rhizopus इन में से कौन सा ऐसा है जो rhizopus नहीं है Sporengia, Rhizoid, Columela and CT तो क्या correct answer हो जागा CT करवा चुकी है ये भी classes में जो मैं आप लोगों को fungus करवा रही थी Rhizopus में निम्र में से कौन सा नहीं पाय जाता है Sporengia, Rhizoid, Columela and CT तो CT आपका correct answer हो जाएगा ठीक है अगला question था आपका Development of sporophyte Directly from gametophytic tissue is Apogamy, Apospory, Apomyxis and Parthenogenesis तो इसमें correct answer क्या हो जाएगा इसमें आपका correct answer हो जाएगा Apogamy, ठीक है ये भी करवा चुकी हूँ युग्म कोद्भिद उतक के से सीधे बीजाडू दमक विक्सित होने को क्या कहते है Apogamy, Apospory, Apomyxis या Parthenogenesis तो क्या कहते है Apogamy, करवाया हुआ ये मैंने है न चलो next question था आपका एक second इसमें आपका अगला question था दिखाई दे रहे विजिबल है आप लोगों को अभी विजिबल है गाईस बताईए अभी विजिबल है प्रॉपरली ओके ठीक है चलो अगला question था आपका कौरिंबोस इंफ्लोिंस इस फाउंद इन कौरिंबोस इंफ्लोंस इस में मिलता है कंपोसिटी, क्रूसिफेरी, штउरनेटी, इंफ्लोरेंस इन आपका क्रूसिफेरी, Consul debut, Solanace दे उपन, में ईफ्लोरेक्स और क्रूसी एंपोसिफेरी इनदा है मैंने क्या बता है C4 प्लांट कौंसे होते हैं? Jyn में पहला प्रोडॉक्ट आपका चार चार कार्बन वाला होता है जिसमें तीन कार्बन वाला होगा, C3 प्लांट, करवा चुकिह हो यह भी है ना? क्या होगा पैडी, पी, पीनट and जुआर, तो कौनसा होगा धान, मटर, मुंग, फली और जुआर, इनमें से C4 पौधा कौनसा होगा, तो जुआर होगा, ठीक है, अगला question, which crop have relatively higher requirement of sulfur, कौनसी crop को sulfur की जादा जरूरत होती है, सीरे, लेग्यूम, oil seed crop, या फिर शुगर crop, तो इ होती है, अनाज, फली, तिलहन फसल या शरकरा, तो तिलहन फसल को जादर जरूरत होती है, शल्फर की, ठीक है, अगला question था, in which plant, एरन काइमा cells are found, बरसीम, rice, oats and cotton, तो rice में आपका एरन काइमा cells मिलते हैं, ठीक है, ये भी आप लोगों को बता चुकी हूँ, हिंदी में अगर हम पढ़ें, तो किस पौधे में एरन काइमा कोशिकाएं पाई जाती है, बरसीम, चावल, जई और कपास तो चावल में पाई जाती है, ठीक मालवेसी, तो correct answer हो जाएगा आपका solenasi, ओके, correct answer हो जाएगा आपका solenasi, तो आलू कौन से कुल का पौधा है, solenasi का, ठीक है, अगला question है, आपका fruit of composite is, berry, sipsela, droop and capsule, तो correct answer क्या होगा आपका, sipsela, right, sipsela आपका correct answer हो जाएगा, ठीक है, आप सही है, ओके, मैं, live class कितने बोटनी की शुरू हो जाएगी अभी, तो I think, आप लोगों को टाइमिंग बहुत जल्दी आप लोगों को बता दूंगी मैं, वैसे अभी ही तो जो था वो आपकी डाइवजे हो रही थी, डाइवजे से तीन बजे केमिस्ट्री की क्लास हो रही थी, बोटनी की क्लास आपक प्रूट अफ कमपोजिटी इस तो कौन सा है? सिपसेला है, ठीक है, कमपोजिटी का फल है, बेरी, सिपसेला, डूप एड कैपसूल, तो क्या हो जाएगा? सिपसेला हो जाएगा, ठीक है, अगला क्वेशन था आपका, फाइबर डिराइव प्रॉम द सीट कोड, तो सीड को मतलब सनई से, तो क्या होगा गरेक्ट आंसर? कपास से, ठीक है, चलो, अगला क्वेशन देख लेते हैं, अगला था, विच टाइप ऑफ स्वाइल इस एब्सॉर्ड बाइड रूट हेयर, अफ द प्लांट, तो कौन सा स्वाइल वाटर रूट हेयर एब्सॉर्व करते हैं, तो केपलरी वाटर को एब्सॉर्ब करते हैं, ठीक है, केपलरी وाटर को एब्सॉर्व करते हैं, यह आप लोगनों को टरवा रखा है, मैंने यक क्वेशन भी है न, «किस प्रकार का मृदा जल पौधों के जड़ रोगों, जड़ रोमों द्वारा अफशोसेत करा जाता है अधरता ग्राही कोशिका जल गुरुत्विय जल या उप्युक्त सभी तो कोशिका जल करा जाता है ठीक है चलो अगला question देखते है if the cell lose water when placed into the solution is hypotonic, saturated, hypertonic and weak तो क्या होचाएगा hypotonic करवा चुके है उसको भी बहुत अच्छे से है ना यदि एक कोशिका किसी घोल में रखने पर जल छोड़ती है तो वह घोल है कैसा होगा hypotonic, saturated, hypertonic या कमजोर तो कैसा होता है वो घोल आपका hypotonic हो जाएगा ठीक है चलो अगला question देखते है which element induce disease tolerance in plant तो कौन सा तर्तो पौधी में रोग प्रतिरोधन प्रेरित करता है आपका nitrogen हो जाएगा, sulfur हो जाएगा, calcium हो जाएगा, potassium हो जाएगा तो potassium आपका क्या करता है? रोग प्रतिरोधन मतलब disease tolerance जो है किसी भी plant में कौन induce करता है? यह आपका induce करता है potassium, ठीक है? बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी बिटा बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी, ठीक है? चलो next question का answer, next question देखते हैं और उसका answer करते है plant tolerant to the high salinity condition are called halophyte, hydroophyte, heliophyte या फिरोफाइट आपका zerophyte, तो क्या हो जाएगी आपके यह आपके उच्छे शारिये दिसाओं को सेहन करने वाला होता है आपका helophyte, next question देखते है, rice influence is known as spike, ear, panicle and flow rate, तो क्या हो जाएगा? spike, rice influence क्या है? panicle होता है, ठीक है? तो चावल का pushpakram जाना जाता है पुष्पगुच, करन या फिर पुष्पक, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पुष्पगुच, ठीक है? अगला question देखते है पाइरिला बिलोंग्स टू, पाइरिडी या फल्गोरिडी शाइकेडेली और जैसीडी तो इसमें हिंदी में भी पढ़ लेते हैं पाइरिला किस से संबंदित है? पाइरिली डे या फिर आपका फल्गोरिडी, साइका डेली डे और जैसी डे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फल्गोरिडी ठीक है? अगला था nitrogen is available for the plant in the form of nitrogen कौन से? किस में पौधों को उपलब्ध होता है? nitrogen gas, nitrogen dioxide, nitrate or nitric acid तो भही nitrogen gas के रूप में, nitrogen dioxide के रूप में, nitrate के रूप में या फिर nitric ambalik के रूप में तो nitrate के रूप में क्या होता है? ये आपके पौधों को available होता है, nitrate के form में plants को available होता है ठीक है? अगला question था आपका, the guard cell differ from the epidermal cell is having, cell wall, mitochondria, chloroplast and vacule तो guard cell जो होती है, differ from the epidermal cell, क्यों होती है? क्योंकि ये आपके किस में होती है? ये आपके chloroplast में होती है guard cell, कितनी बार बताया है आप लोगं को? इस स्वमेटा में guard cell होती है, बताय हुआ है, बहुत बार बताय हुआ है ठीक है? पुल होती है क्योंकि guard cell में पाये जाता है ये question क्यों कितनी बार बहुरत कमें है कितने जогाधा question के लिए विवाजन के लिए उत्तर लाई होता है आपका साइटोकाइन होता है करवा रखा यह क्वेशन भी विच इस टू फॉर्स टेरिडोफाइट के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है तो क्या होगा टेरिडोफाइट के लिए क्या सत्य है दुवितियक विरिदी होती है सभी में विशम बिजानुता पाया जाता है या फिर यूगमो कोडवित प्रमुक होता है या फिर फ्लोम में कोशिका अनुपस्तित होती है ठीक है अगले कोशन को देखते हैं प्रिडेटर और प्लांट का dönख तो का चलब तो पूरे प्लांट की स्वांट का पूर्ण को पूद्धों के परिभक्षी को तो heninters पूला जाता है ठीक है जो सीधा पौदों को खा जाते हैं जैसे हिरन हो गया और भी बहुत सारे होते हैं ना चलो अगला question देखते हैं which of the following is major disease of onion in India तो इंडिया में onion की major disease कौन सी है leaf light smut purple blotch and white rot तो कौन सी हो जाएगे purple blotch करवा चूके हो यह भी है ना भारत में प्याज का सबसे एक सबसे बड़ा रोग है पत्ती अंगमारी या फिर सफेद विगलन तो बैंगनी वरण हो जाएगा ठीक है अगला question देखते हैं the stem vegetable is stem vegetable कौन सा है तो carrot, नोल खोल, sweet potato and radish तो नोल खोल हो जाएगा एक इसकंद वनस्पती है गाजे, शकरगंद, गाट कोवी या फिर मूली तो गाट कोवी हो जाएगा ठीक है अगला question which of the following vegetable is monocot, कौन सा इन में वनस्पती एक बीच पत्री है, cabbage, onion, okra या फिर musk melon, बंदगोवी, भिंडी, प्याज या फिर खरभूचा, तो क्या जगा correct answer, onion, प्याज हो जाएगा, ठीक है चलो, अगला question है आपका, in cycles the pollen grain at the time of pollination attend, तो cycles pollen grain, आपका pollination के time पे, pollen grain को कौन सी stage में ये आपका attain करता है, one cell stage में, two cell stage में, three cell में या four cell में, तो 3-cell stage में attain करता है, ठीक है, साइकस में परागण के समय परागण होते हैं, 1 कोशिका, 2 कोशिका, 3 कोशिका, 4 कोशिका, तो कैसे होता है, यह आपके 3 कोशिका होता है, ठीक है, अगला question देखते है, smooth endoplasmic reticulum is involved in, protein synthesis, glucose synthesis, fat synthesis and enzyme synthesis, तो smooth endoplasmic reticulum, SCR, किसमें involved होता है, आपका, fat synthesis में, ठीक है, यहाँ पर भी देख लेते हैं, चिकना endoplasmic reticulum, भाग लेता है, protein, glucose, वसा ससलेशन में, या enzyme ससलेशन में, तो वसा ससलेशन में, ठीक है, और RER क्या करता है, rough endoplasmic reticulum, protein synthesis करता है, ठीक है, चलो, next question देखते हैं, when a cross is made up between, F1 of spring of its parent is no class, reciprocal back cross, test cross and dihybrid, तो जब F1 of spring का, उसके ही parent से cross करवाते हैं, तो उसको क्या बने जाता है, back cross, बोलते हैं ना, back cross, है ना, यह genetics में पढ़ाना है, जब F1 संतति, और उसके जनक के बीच में, शंकरन करा जाता है, तो उसे क्या बोला जाता है, back cross बोला जाता है, ठीक है, अगला question देखते हैं, ergot is an important disease, कितनी बार करवा है यह, wheat, pearl millet, sorghum and maize, तो किसमें होती है, pearl millet में होती है, ठीक है, ergot किसका विख्यात रोग है, जवार, बाजरा और मक्का, किसका है यह आपका, pearl millet मतलब बाजरा का है, ठीक है, अगला question देखते हैं, which one of the, which one of the cucurbit flower in the evening, तो इसमें से कौन सा आपका cucurbit, शाम के, यह आपका शाम के समय खिलने वाला फूल है, तो sponge guard, bitter guard, bottle guard and musk guard, तो bottle guard है, पटाटो, ब्रिंजले, musk milan, तो यह आपका पटाटो, sorry tomato होता है, टमाटर खट्टा होता है न, which, कौन सा वनस्पति, अमलीय प्रकृति का है, तो कौन सा होता है, टमाटर, ठीक है, उसमें असेट जादा होता है, ठीक है, अगला question देखते हैं, ग्रीनिंग ऑफ पटाटो, रिजल्टिंग इन, यह आपका आलू हरा क्यों होता है, इंक्रीज इन न्यूट्रियन क्वालिटी, उसकी न्यूट्रियन क्वालिटी, इंक्रीज करती है, डिक्रीज इन न्यूट्रियन क्वालिटी, increase in disease resistance and decrease in disease resistance तो आलू में हरापन आपने देखा होगा हरा आलू तो किसके परिणाम सुरूप होता है पौश्टिक गुणवत्ता के या फिर आपके रोग प्रतिरोधन में व्रिधी के कारण रोग प्रतिरोधन में कमी के कारण या पॉष्टिक गुणवत्ता में कमी के कारण तो किसकी विज़े से होता है पॉष्टिक गुणवत्ता में कमी के कारण होता है मतलब decrease in nutritional quality की विज़े से होता है ठीक है next whiptail disease in brassica is due to कितनी बार करवाया हुआ यह है ना तो निमेटोड, mechanical injury या फिर herbicidal toxicity या फिर deficiency of molybdenum तो molybdenum की deficiency से whiptail disease होती है बता रखा नहीं बहुत बार करवाया है ब्रेसिका में whiptail रोग किसके कारण होता है निमेटोड या अंत्रिक चोट हर्बिसाइडल विसिक्टता या फिर आपका molybdenum की कमी से तो molybdenum की कमी से होता है ठीक है अगला question देखते है crop heavily infected with phalaris minor is phalaris minor से कौन सी crop में सबसे जादा infection होते हैं तो यह भी बहुत बार हो रखा है आप लोग का entomology में पैडी शुगर के इन बरसी में वीट में होता है यह ना तो phalaris minor से इस अधिक फसल कौन सी है धान गन्ना बरसी में और गेहूं तो गेहूं होती है ठीक है अगला देखते हैं खेरा disease of pedis due to deficiency of the zinc तो खेरा धान में खेरा रोग किसकी कमी के कारण होता है जिंक की कमी के कारण होता है ठीक है which of the following element is not essential but beneficial for the plant growth तो कौनसा ऐसा element है कौनसा ऐसा तत्व है जो फिलांट ग्रोथ के लिए beneficial होता है मतलब पॉधे की व्रिधी के लिए beneficial होता है लाब दायक होता है लेकिन वो essential नहीं है जरूरी नहीं है तो sodium क्या होता है, पौधे की वृद्धी के लिए जरूरी होता है, growth के लिए required होता है, scientific name of potato, potato का scientific name क्या है, तो solenum tuberosum, आलू का वैज्ञानिक नाम क्या है, solenum tuberosum है, अगला question है, the stem above the ground in banana is known as, तो जो आपका तना होता है, आलू का जमीन के उपर, उसको क्या बुला जाता है rhizome, pseudostem, suckers, या none of these, तो क्या बूलते हैं मुसे, pseudostem, परसों ही करवा है, मैंने crop physiology की class में ये question करवा है लिटिल लीफ of brinjal is caused by, ये भी करवा है वो आप लों को pathology में, निमेटोड, mycoplasma, viroid and bacterium, तो किस से होता है, mycoplasma cause करता है, ठीक है, बैंगन का little leaf, rogue, किसके कारण हो करता है, ये होता है आपका mycoplasma के कारण, ठीक है, browning of cauliflower is due to, क्योली फ्लार में browning किस की विज़े से होती है, boron deficiency, nitrogen, excess of boron and molybdenum, तो full goby में भूरापन, किस के कारण आता है, boron की कमी के कारण, ठीक है, boron deficiency की विज़े से होता है, next question, calcium carbide coming in contact with moisture release, तो calcium carbide जब आपके moisture के contact में आता है, तो क्या करता है, acetylene release करेगा, ethylene, phosphine या फिर chlorine, तो ये आपका acetylene release करता है, आदरता के संपर्क में आने पर, calcium carbide, इमने में से छोड़ता है, acetylene, ethylene, phosphine या chlorine, तो क्या छोड़ता है, acetylene, ठीक है, तो guys, ये आपके आज की questions थे, right, तो आज की questions को देख करके, आप ये identify कर सकते हो, कि आपका level कैसा आता है, और इन वे से मैंने बहुत सारे questions आप लोगों को already, youtube class में और paid class में भी botany वाले students को, मैंने बहुत सारे questions करवा रखें, तो guys, आप इसमे identify कर सकते हो, pathology में भी कितनी सारी disease मैंने आप लोगों को करवा रखें, जो इस question paper में already पूछी गई थी, तो guys, आप इससे identify कर सकते हो, कि कितने questions मैंने आप लोगों को करवाई थे, ठीक है, तो guys, अगर आप लोगों को हमारी classes अच्छी लगती है, तो आप हमारे batches में enroll कर सकते हो, FCI के batch में enroll करने के लिए आपको क्या करना है, अड़ा 24-7 की website पर जाना है, जैसे ही आप website पर जाओगे, आपको all courses में जाना है, और code यूज करना है, Y447, Y447, ठीक है, FCI में जैसे ही आप जाओगे, आपको FCI AG3 या AG2, जिसके लिए भी आप apply कर रहे हो, उसमें आपको जाना है, आप batch में जैसे ही जाओगे, batch में जाकर के आपको view offer में जाना है, code लगाना है, आपको इस पर maximum discount 77% discount मिल जाएगा, और आप हमारे batch में इन्रोल कर सकते हैं, इसको ये code आप Y447 किसी भी महापक के लिए, या फिर आप test series के लिए भी use कर सकते हो, तो guys, आप लोग इसे idea लगा सकते हो कि आपका level जो है, कितना level रहेगा, और आपको कितना जादा अभी और preparation क इसे आप लोग idea लगा सकते हो, guys, आज के questions से, ये previous year का question paper था, तो ऐसे ही question आप से पूछे जाएंगे, botmy वाला portion में आपका FCI में करवा रही हूं, तो आप botmy वाला portion हमारी classes में आके attend कर सकते हो, और हमारे batches में भी enroll कर सकते हो, by using the code Y447, okay, तो guys, हाँ, बिलको 77% discount आपको मि जाएगा Y447 code पे, ठीक है, तो चलिए, guys, मिलते हैं आप से next class में, तब तक के लिए आप लोग अपना खयाल रखेगा, और FCI की preparation अब शुरू कर दीजिए, okay, guys, तो चलिए, bye-bye and take care.